सिविल अस्पताल में रग्दान करने वालों की कमी नहीं है कमी है तो सिर्फ यहां होस्पीटल में बेवस्था की या डाप्टरों की यहां के सिविल अस्पताल में अधिकांस ऐसे मरीज आते हैं जिनें बलट की जोर्ष पड़ती है गरीब मरीज को खून की और सकता है ऐसी सूचना मिलने के बाद यहां का इवा टीम तत्काल अस्पताल पहुँचकर रख़दान करना चाहते हैं लेकिन अस्पताल प्रबंधन की लपरवाही के कारण बलड देने वाला इक्थुक ब्यक्ती भी निरास होकर वापस लोड जाता है ऐसी इस्थिती में मरीज के परिजन भी बलड के लिए इधर उधर भटकते हैं प्येज सींग देव के स्वास्त मंत्री बनने के बाद पत्थलगाउ सहित जस्पूर जिले के लोगों की उम्मीदे बढ़ी है क्योंकि पत्थलगाउ और जस्पूर जिला सरबुजा संभाज में आता है आप देखना होगा यहाँ के सिवी अस्पताल में बेवस्था किस तरह से सुधर पाएगा पत्थलगाउ से एक्सप्रेज रिपोर्टर मनो जंबस्थ